आपको बता दें कि डीमैट अकाउंट में फिर से लोगों की दिलचस्पी बढ़ी है। मई में 21 लाख से ज़्यादा नए डीमैट अकाउंट खुले हैं। डिटेल्स के साथ हमारे साथ शरद दुबे हैं। शरद, बताइए क्या डिटेल्स है?
जी बिल्कुल, मई में देखा जाए तो डीमैट के अकाउंट एडिशंस हुए 21 लाख के हुई हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये लगातार तीन महीने जो गिरावट देखने मिली उसके बाद रिबाउंड आया है और ये जो रिबाउंड है बहुत स्ट्रॉन्ग रिबाउंड आया है। अगर आप देखें मंथ ऑन मंथ बेसिस पे 31 परसेंट का ग्रोथ देखने मिला आपके डीमैट के अकाउंट एडिशंस को लेकर। और वित्त साल 2023 के अगर एवरेज बताएं कि डीमैट अकाउंट एडिशंस मंथली कितनी होती थी तो वो जो थी लगभग 21 लाख अकाउंट्स के आते। इसका मतलब जो एवरेज है उस पर वो वापस आ चुकी है। इसके अलावा लेकिन रीज़न है कि डीमैट अकाउंट एडिशंस में बढ़ोतरी क्यों हुई, नाइन मंथ हाई लेवल्स पे क्यों गया, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है मार्केट्स अपने high life time high levels पे है। सेंसेक्स ले लीजिए, nifty ले लीजिए, उसके आसपास जो है अभी जो है ट्रेड कर रहा है। रिन्यूड इंटरेस्ट देखने मिली है आपको स्पेशली स्मॉल कैप स्पेस में, आईपीओ स्पेस में। और मई के महीने में देखें तो बाजार में मैक्रो ट्रेंड्स भी बहुत स्ट्रेंथ देखने मिली है, तो इसके कारण जो है एक इन्वेस्टर सेंटिमेंट में भी एक अच्छी इंप्रूवमेंट देखने मिली है। अब अलावा जो है पिछले चार महीने में कैसी परफॉर्मेंस रही, हम लोग सबसे पहले बात करेंगे आपके इंक्रीमेंटल डीमैट अकाउंट्स को लेके। तो यहाँ पे देखते हैं कि जो टेबल में हम देखेंगे कि यहाँ पे पिछले तीन महीने में जो है लगातार सस्टेन्ड गिरावट देखने मिल रही थी, अब वो जो है बढ़ गई है और आप देख सकते हैं वो आंकड़ा 21 लाख का हो गया मई के लिए। ये तो थी आपकी डिमांड अकाउंट ट्रेंड, लेकिन जो टोटल डीमैट अकाउंट्स कितने हैं वो भी फोकस करते हैं और उसमें भी एक अच्छी बढ़ोतरी देखने मिली है। यहाँ पे ओवरऑल जो है आप कह सकते हैं 11.8 करोड़ के जो टोटल अकाउंट्स है उस पे जो है फोकस रहने वाला है। और अगर एक्टिव यूज़र क्लाइंट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो है थोड़ी सी मॉडरेशन ज़रूर आई है, लेकिन एक टाइप से कह सकते हैं इंप्रूवमेंट देखने मिली है।
ओके, शुक्रिया सर पूरी डिटेल्स बताने के लिए कि तीन महीने की सुस्ती के बाद, एक डाउन ट्रेंड के बाद वापस से डीमैट, नए डीमैट अकाउंट खुल रहे हैं। लोगों का इन्वेस्टमेंट को लेकर, ट्रेडिंग को लेकर फिर से रुझान बढ़ता दिख रहा है, क्योंकि जिस तरह से बाजार में तेज़ी दिख रही है, स्मॉल कैप शेयरों में तेज़ी दिख रही है, उसका फायदा पर।